मैंने तेज़ी से वायरल हो रही dum ki chai ki recipe ट्राई की और मैं आज इसी का फीडबैक आपके साथ शेयर करूँगी। dum ki chai को बनाने का अंदाज़ बहुत ही अनोखा है। अगर आप टी लवर हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो और एंजॉय कर सकते हो। तो रेसिपी को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब कर लें। dum ki chai बनाने के लिए हमें रेगुलर masala chai की तरह ही इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे। हमें चाहिए होंगी चीनी, चाय पत्ती, इलायची, लौंग, दालचीनी, अदरक और दूध। इस रेसिपी को आप एक हेवी बॉटम पैन या कुकर में बना सकते हो। पैन में सबसे पहले पानी ऐड करेंगे और उसमें एक ग्लास में पानी डाल देंगे। एक छन्नी लेंगे जो पानी को टच करे और उसमें चाय पत्ती ऐड कर देंगे। उसमें अदरक काट के डाल दिया है मैंने, थोड़े इलायची, थोड़े लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर दिया है। अब हम इसको कवर करके बॉईल करेंगे, जिससे कि हमारा जो चाय पत्ती है और गरम मसाले हैं वो स्टीम हो जाएं और दम में पक जाएं।
ट्रेडिशनली एक मलमल के कपड़े में चाय पत्ती और मसालों को रखकर स्टीम किया जाता था। आसानी के लिए मैंने चाय के छन्नी का इस्तेमाल किया है।
पंद्रह मिनट दम में पकाएंगे और चाय पत्ती अपना रंग छोड़ देगा। तो हमारा ये चाय का पानी तैयार है। एक पैन लेंगे, उसमें दूध डाल देंगे, उसमें स्वाद अनुसार चीनी ऐड कर देंगे और उसमें तैयार किया हुआ चाय का मिक्सचर डाल देंगे और इन सबको पहले तेज़ आंच पर बॉईल आने देंगे। फिर इसको सिम करके पाँच मिनट तक धीमी आंच पर पकाते जाएंगे जब तक कि हमारा चाय गाढ़ा हो जाए और एक अच्छा कलर आ जाए चाय में। गैस को बंद कर दिया है और कप्स में चाय को इस तरह से डालकर सर्व कर लेंगे हम। dum ki chai तैयार है। ये बहुत ही सटल फ्लेवर्स देता है गरम मसालों का और चाय पत्ती का, और बहुत ही फ्लेवरफुल बनता है। लेकिन रेगुलर बेसिस पे मैं ये एडवाइस नहीं करूँगी, ये बहुत ही टाइम टेकिंग होता है।
अगर आप स्ट्रॉन्ग फ्लेवर्स और कड़क चाय के शौकीन हैं तो ये चाय आपके लिए नहीं है। आप टी लवर हो और अलग तरह के चायों को बनाकर और उन्हें ट्राई करना आपका शौक़ है तो ज़रूर ट्राई कर सकते हैं इस रेसिपी को। मेरी वर्डिक्ट है कि हमारी रेगुलर masala chai कहीं बेहतर है और टाइम सेविंग है और फ्लेवरफुल है। तो आपके टेस्ट और आपके चॉइस पे डिपेंड करता है कि आपको dum ki chai पसंद आएगी या नहीं। लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Stay healthy, stay happy, stay fit.